Hello and welcome to the channel once again. So theory paper के सीरीज़ में ये नेक्स्ट लेक्चर है हमारा, जिसमें CCF that is common communicable format के ऊपर हम लोग जो है ये वीडियो शूट करने वाले हैं। और this is also very important because CCF का एक तो फुल फॉर्म पूछता है, उसके अलावा इसमें जो मैं पढ़ाऊँगा वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से पढ़िएगा और लास्ट तक वीडियो को बने रहिएगा। शॉर्ट वीडियो जो है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वन मार्क वीडियो आप ये मार्क सम, मान के समझिए। तो what is CCF? CCF is a structure format, एक स्ट्रक्चर फॉर्मेट है for creating bibliographic record. Bibliographic record को क्रिएट करने के लिए एक स्ट्रक्चरल फॉर्मेट है। एंड फॉर एक्सचेंजिंग रिकॉर्ड, और रिकॉर्ड को एक्सचेंज करने का भी एक फॉर्मेट है। Between groups of information agency and library, एक एजेंसी होती है ग्रुप ऑफ इंफॉर्मेशन एजेंसी, उसके बीच में और LIBRARY के बीच में। An international symposium in Taormina, an international एक सिंपोजियम है एक टॉर्मिना में, सिसली कंडक्टेड बाय, इसने कंडक्ट किया UNESCO, conducted by UNESCO, was held in April 1978। कहाँ पे, कब हेल्ड, किसके द्वारा हेल्ड किया गया था ये? UNESCO के द्वारा, और कब? अप्रैल 1978 में। On the recommendation of the symposium UNESCO, symposium UNESCO के रिकमेंडेशन पे ये जो है कंडक्ट किया गया। PGI formats and ad hoc groups on the establishment of a common communicable format. तो इसके जो है फुल फॉर्म याद रखिएगा, और ये UNESCO और जो ये डेट मैंने यहाँ पे अब मेंशन किया है ये भी आपको याद रखना है। उसके अलावा the first edition of CCA was published in, very important, ये पॉइंट जो हाईलाइटेड में है इसको तो आप नोट डाउन कर लीजिए कि क्वेश्चन में एज it is आ जाता है ये। The first edition of CCF was published in 1984। 1984 में फर्स्ट एडिशन इसका पब्लिश हुआ था under the editionship of Peter Semon and Alan Hopkins. Peter Semon and Alan Hopkin के द्वारा ये जो है पब्लिश हुआ था। एंड इट्स सेकेंड एडिशन, और इसका दूसरा एडिशन कब पब्लिश हुआ था? ये पब्लिश हुआ था 1988 में।
इन टू वॉल्यूम, दो वॉल्यूम में, कॉल्ड CCFB, जिसका नाम क्या था, CCFB और CCFF। Very important things. Several countries have adopt this standard for exchange and creation of bibliographic record at national level. बहुत सारे जो है यहाँ पे कंट्रीज जो हैं इन्होंने इसके, इसको अडॉप्ट किया और जो है रिकॉर्ड बनाने के लिए नेशनल लेवल की जो बिब्लियोग्राफिक रिकॉर्ड एक्सचेंज के लिए इन्होंने इसको एक स्टैंडर्ड रूप में इन्होंने एक्सेप्ट किया है। तो ये था हमारा CCF से रिलेटेड क्वेश्चन, मतलब थेरी। और देखिए शॉर्ट में जो बता रहे हैं ये आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा। सो प्लीज़ करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिन स्टूडेंट तक अभी वीडियो नहीं पहुंचा है उन तक भी पहुंचे, ताकि वो लोग जो है यहाँ से हेल्प ले सकें अपने अपकमिंग एग्ज़ाम में। जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं उन सब के लिए लेक्चर जो है वेरी इंपॉर्टेंट है। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में किसी अलग टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद।